चुनाव के पहले हमारे मुख्यमंत्री महोदय के मंत्री जी के द्वारा, सम्राट चौधरी जी के द्वारा बहुत सारे जो है घोषणा किए गए। हम लोगों को भी लगा कि चलिए कुछ हम लोगों को मंत्री महोदय आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा कुछ मिलेगा, लेकिन जो भी घोषणाएं की गई वह पेपर में ही रह गया, धरातल पे नहीं आया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation, मैं हूं आपके साथ कमलेश। पंच और सरपंच के द्वारा धरना प्रदर्शन किया जा रहा है गर्दनीबाग धरना स्थल पे। आइए हम उनसे बातचीत करेंगे किन मांगों को लेकर वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। पंच और सरपंच संघ के जो अध्यक्ष हैं उनसे बातचीत करेंगे कि किन 11 सूत्री मांगों को लेकर आप लोग एक दिवसीय धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्यों आए हैं धरना स्थल पर धरना देने के?
आए हैं कि जो हम लोग को वादा किया गया था, कहीं भी हम लोग जाते हैं नहीं पंचायत में चाहे तो थाना में, कहीं हम लोग को इज्जत नहीं मिला। मैं मुख्यमंत्री महोदय से यही चाहूँगी कि जो भी आप वादा किए थे पूरा कीजिए और हम लोग की इज्जत समाज में दिलवाइए। जहाँ थाना में अगर केस लेके जाते हैं, कोई मैटर होता है, सरपंच के दयनीय नज़र से देखा जाता है। हम लोग के सम्मान मान सम्मान दिलवाएं, हम लोग भी तो प्रतिनिधि हैं।
तो सरकार से क्या मांग कर रहे हैं?
सरकार से मांग कर रहे हैं कि हम लोग को मतलब जो बात कहें हम लोग को कि ये करेंगे वो करेंगे, उस जाते हैं पंचायत में तो बोलता है मैडम आप लोग ये नहीं कर रहे हैं वो नहीं कर रहे हैं, कहाँ से हम लोग के पास कुछ फंड है जो करेंगे। बोले थे कि न्याय के साथ विकास करवाएंगे आप लोग को, तो विकास देवें कह के खाली बैठ गए, बैठने से हो जाएगा? हम लोग को भी तो इज्जत है। जहाँ निकलते हैं तो बोले आप लोग को भी है, खाली बोलने से नहीं होता है, जो बोले हैं वो करेंगे, हम लोग लड़ेंगे इसके लिए। हम लोग को भी न्याय के लिए उतारा जाए, न्याय के लिए किए हैं तो विकास के लिए भी कुछ दीजिए। जो भी है मुखिया हैं, बाकी सब है, वार्ड सदस्य वर्ग के भी है, हम लोग को वैल्यू नहीं कोई देता है।
हेलीकॉप्टर से लेके आने जाने का सारा सुविधा उनका परिवार को भी मिलना चाहिए। और एक पंच सरपंच जो कि जनता के ही वोट से जीत के आते हैं, उनको कुछ नहीं मिलना चाहिए। 500 रुपया मानदेय मिलना चाहिए। एक महीना का मानदेय पंच का 500, सरपंच का 2500, इससे हर रोजगार चल जाएगा। पंच सरपंच का क्या परिवार नहीं होता है? घर परिवार नहीं है, बाल बच्चा नहीं है? माननीय विधायक और सांसद जी का ही खाली बाल बच्चा है जो अच्छे अच्छे स्कूलों में पढ़ाते हैं, अच्छे अच्छे गाड़ियों पर घुमाते हैं। क्या पंच सरपंच का बेटा का शौक नहीं है? शौक नहीं है? उनका लड़का भी जैसे कि चार चक्का पर घूमे, बढ़िया स्कूल में पढ़े। आज शिक्षा विभाग जैसे कि मंत्री जो है सम्राट चौधरी, सारे शिक्षा चौपट करके रखे हुए हैं। पंचायती राज मंत्री भी जैसे कि हम लोगों को जिस तरह से व्यवहार कर रहे हैं, सरपंच को अधिकार है किसी विद्यालय या आंगनबाड़ी में देखने का और जैसे कि जांच करने का अधिकार दिया है इन्होंने? कहीं भी नहीं। थाना पुलिस में जाइए तो अच्छा से बात कोई नहीं कर सकता है। थाना प्रभारी, चौकीदार एक बात करने के लिए और समझने के लिए, मेरी बात सुनने के लिए भी तैयार नहीं है। हम किस लिए हैं, किस लिए हमको जनता चुना है? हम जनता का अधिकार है हमसे पूछने और लड़ने के लिए। हम जनता के नौकर हैं, हम जनता के नौकर हैं और जनता के नौकर बन के ही जीना चाहते हैं। लेकिन ये सरकार के गलत नीति के कारण हम लोग बहुत परेशान हो रहे हैं। बहुत से सरपंच ऐसा है जो अपने पंचायत में खुल के बोल नहीं सकते हैं, सही और गलत का फैसला नहीं कर सकते हैं, इसलिए कि उनके पक्ष में पुलिस प्रशासन भी मदद करने के लिए तैयार नहीं है और गंदी गंदी गालियां देता है सरपंच को और पंच को जाने पे थाना में, किसी का बात सुना नहीं जाता है।
कुमार तो सरासर झूठ बोलते हैं, सबसे फर्स्ट बात, इसलिए कि उनका कुछ कभी कुछ काम नहीं किया आज तक। हम लोग का कोई कहीं वैल्यू नहीं है, वार्ड में जाए कहीं भी जाए, मुखिया हम लोग को कोई वैल्यू नहीं देता है, कोई महत्व नहीं है, पंच सरपंच का कोई वैल्यू नहीं है, कोई तरीका वैल्यू नहीं है। जाते हैं गली में जाए कहीं भी कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए है कि कोई चीज़ सरकार नीतीश कुमार कर दिया यह करेंगे वह कर, हम लोग के लिए सब कुछ कर दिए, आज तक कहाँ कुछ किए, कभी कुछ किए मेरे लिए, हम लोग के लिए कभी कुछ किए? प्रखंड में इतना कुछ होता है, कभी कुछ नहीं है। जाते हैं थाना में, कोई थाना में केस लिया, हम लोग के कभी कुछ में बुलाया नहीं जाता है। ऐसा क्यों होता है आखिर? जब वादा जब किए थे तो उनको निभाने में क्या लग रहा है, जब नहीं करना तो काहे के लिए बोले थे हम लोग के? ये बताइए, हमको तो यही नहीं समझ में आता है कि नीतीश कुमार जी ये तो पूरा सरासर झूठ बोलते हैं, सब चीज़ से झूठ है वो, सब चीज़ में तो हम देख ही रहे हैं शुरू से। हम लोग के बोल दिया आवेदन हम लोग का भी बंद है, अभी तक 500 रुपया में किसी का पेट नहीं भरेगा, सब चीज़ का महंगाई बढ़ गया, वही खुद महंगाई बढ़ाए हैं तो हम लोग क्या कैसे जिएंगे?
पंच सरपंच संघ अध्यक्ष, पहले हम अपने patna जिला के पंच सरपंच सभी लोगों को नमन करता हूं। आज हम लोगों ने जो यह एक दिवसीय धारणा गर्दनी बाग में धारणा स्थल पर जो हम लोग आए हुए हैं, वह आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री जी के खिलाफ हम लोगों ने 11 सूत्री मांगों को लेकर बैठे हैं। अगर यह हमारी मांगें पूरी नहीं की गई तो हम अपने राज्य स्तरीय आंदोलन का कार्यक्रम करेंगे। आज तक हम लोगों को उपेक्षा की राजनीति से हम लोग जूझते रहे। आज तक हम लोगों को नहीं बैठने की व्यवस्था की गई और नहीं हम लोगों को कचहरी समुचित ढंग से चलाने की व्यवस्था की गई। अभी तक जो है पूर्व का ही मानदेय हम लोगों को, बहुत लोगों को जो है बकाया रह चुका है, अभी तक जो है राशि भुगतान नहीं की गई। साथ ही साथ हम लोगों के साथ बहुत बड़ी समस्या है कि आज तक जो है कितने सरपंचों के साथ पंचायती के दरमियान झगड़ा झंझट दबंग लोगों ने मारपीट भी किया। हाल ही की घटना है, 2 दिन पहले पालीगंज प्रखंड महाबलीपुर पंचायत के सरपंच मृत्युंजय शर्मा जी के साथ पंचायती के दरमियान ही मारपीट की गई एवं छुरा से भी जो है शरीर पर जो है निशाने लगाए गए। तो ऐसी ऐसी घटनाएं हमारे bihar के अंदर ग्राम कचहरी के अध्यक्ष सरपंच लोगों के साथ बहुत जगह बीत रहा है, जो कि हमारे मुख्यमंत्री जी को ऐसा नहीं है कि सूचना नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी आज तक सरपंच को उन्होंने उपेक्षा की राजनीति की। आज तक जो है सरपंच के प्रति लगता है हमारे मुख्यमंत्री जी को कि सरपंच कोई जनप्रतिनिधि है ही नहीं।
इलेक्शन के समय बोलिएगा।
चुनाव के पहले हमारे मुख्यमंत्री महोदय के मंत्री जी के द्वारा, सम्राट चौधरी जी के द्वारा बहुत सारे जो है घोषणा किए गए। हम लोगों को भी लगा कि चलिए कुछ हम लोगों को मंत्री महोदय आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा कुछ मिलेगा, लेकिन जो भी घोषणाएं की गई वह पेपर में ही रह गया, धरातल पे नहीं आया।
तो आपने सुना उन्होंने क्या कुछ कहा। उन्होंने कहा है कि हम भी जब जनता के द्वारा चुन के आते हैं तो हमें विधायक और मंत्री के समान हमें वेतन क्यों नहीं दिया जाता, हमारे मानदेय क्यों नहीं है, जबकि विधायक का वेतन अलग होता है और हमारी वेतन 500 ही क्यों, 500 में हमारा क्या पेट भर जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि हमारा मान सम्मान, हमको मान सम्मान भी नहीं मिलता है। तो अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation। धन्यवाद।